गुड मॉर्निंग टू ऑल। आज का ये हमारा excel का लेक्चर नंबर थर्ड है। आज हम लोग थर्ड नंबर का तीसरा क्लास करने जा रहे हैं excel का लेक्चर नंबर थर्ड है। आई होप आप लोगों ने फर्स्ट और सेकंड लेक्चर ज़रूर देख लिया होगा। अगर आप लोगों ने फर्स्ट और सेकंड लेक्चर देखा है तभी ये थर्ड देखे, ठीक है, क्योंकि अगर बेसिक मजबूत रहेगा तभी हम लोग आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो पहले फर्स्ट देख लें, उसके बाद आगे देखें तो समझ में आएगा अच्छा ढंग से, ठीक है, प्रॉपर ढंग से आप समझ सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज का बिना टाइम वेस्ट किए अपने excel सीट पे और आज कुछ कैलकुलेशंस का काम कर लेते हैं, ठीक है। बेसिक हमारा कंप्लीट हो गया है। अब आप आज हम लोग क्या करेंगे, कुछ फार्मूला सीखेंगे। अगर फ्रेंड आपको जैसे कि जो जिस सीट पे मैं काम करता हूँ, ठीक है, अगर ये सीट आपको चाहिए, ठीक है, जिस पे मैं काम कर रहा हूँ, अगर आपको भी ये सब टेबल्स चाहिए, ये सब एक्सरसाइज चाहिए, तो मैं व्हाट्सअप नंबर अपना दे दूंगा, ईमेल आईडी दे दूंगा, आप उसे मेल कर दें, मैं ये सब बना के सारा फार्मूला आपको भेज दूंगा जिस पे मैं काम करता हूँ। ये तो अभी नॉर्मल है, आगे जाने के बाद बहुत टफ होने वाला है, लेकिन डोंट वरी, ऐसा एक्सप्लेन किया जाएगा, ऐसा बताया जाएगा कि आपको टफ नहीं लगेगा, ठीक है। मैं सारा एक्सरसाइज भेज दूंगा ताकि आप अपने घर पे प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको अगर चाहिए तो मेल कर सकते हैं या व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैं उसका दे दूंगा आपका मेल आईडी और व्हाट्सअप नंबर, ठीक है। तो सबसे पहले ऊपर क्या लिखा हुआ है, पावर। पावर तो पता है कि पहले हम लोग पावर निकालते थे, नीचे क्लास में थे तो पावर निकालते थे ना, टू का पावर, फाइव का पावर, थ्री का पावर, वैसे ही पावर यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। पावर का यहाँ पे फॉर्मूला लिखा है, कैसे यूज़ करेंगे वो सब हम लोग देखेंगे। दूसरा हमारा क्या है, रूट। रूट निकालना है तो इसका फॉर्मूला लिखा है यहाँ पे, और इस रूट तो पता है ना कैसे निकाला जाता है, सिक्सटीन है तो उसका रूट कैसे निकलता है, ट्वेंटी फाइव है तो उसका रेट रूट कैसे निकलता है। उसके बाद क्वोशेंट है, क्वोशेंट क्या होता है पता है, डिवाइड करते हैं जिससे। उसके बाद हमारा रिमाइंडर, रिमाइंडर पता है, रिमाइंडर का फॉर्मूला लिखा है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग पावर। उससे भी पहले एक चीज़ बताना है कि अगर आप लोग excel में कोई भी फॉर्मूला लगाते हैं, अगर फॉर्मूला के आगे इक्वल नहीं लगाएंगे तो वो फॉर्मूला कभी रन नहीं करेगा, फॉर्मूला कभी काम नहीं करेगा, ठीक है। इक्वल लगाना बहुत ज़रूरी है, ज़रूरी क्या कंपलसरी है, अगर नहीं लगाएंगे तो फॉर्मूला का क्या होगा, एज इट इज़ वो टाइप हो जाएगा। तो वो कंपलसरी है कि हम लोग क्या करें, कोई भी फॉर्मूला लगाने से पहले सबसे पहले इक्वल का साइन लगा ले, ठीक है। जैसे यहाँ पे हम दिखाते हैं अगर इक्वल नहीं लगाते, यहाँ पे क्या है कि जो मैं फॉर्मूला लिख के रखा हूँ इसके आगे इक्वल नहीं लगाया हूँ, क्योंकि अगर इक्वल लगाती है तो ये एक्टिव हो जाता है, इसीलिए मैं इक्वल नहीं लगाया हूँ। बताऊँगा कैसे आपको लिखना है, मैं अभी बताने वाला हूँ। जैसे यहाँ फॉर्मूला क्या लिखा हुआ है, इक्वल नहीं डालता हूँ, ऐसे टाइप करता हूँ, ठीक है। पावर ब्रैकेट ओपन किए, उसके बाद नंबर, देख सकते हैं आप यहाँ पे फॉर्मूला एक्टिव नहीं हो रहा है, कुछ भी शो नहीं कर रहा है, ठीक है, कोई चीज़ एक्टिव नहीं हो रहा है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे कुछ चीज़ का पावर निकालना है, मान लीजिए हमको पावर निकालना है कितने का, टू का पावर निकालना है, ठीक है, टू का पावर निकालना है तो टू का पावर मान लीजिए फाइव करना है, ठीक है, ऐसे होता है। तो यहाँ पे excel में ऐसा नहीं लिखा सकता आपका कि टू टू पावर फाइव, ऊपर में जैसे लिखते हैं ना टू का पावर फाइव, यहाँ पे एक सेल में लिखेंगे नंबर, दूसरे सेल में लिखेंगे उसका पावर, ठीक है, पहले सेल में नंबर और दूसरे सेल में उसका पावर लिखेंगे, या तो कीबोर्ड से टाइप भी कर सकते हैं। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे पावर का फॉर्मूला लगाएंगे। जैसे हम पहले अगर इक्वल नहीं लगाते तो हम लोग क्या करते, पावर टाइप करते, पावर टाइप करते, ब्रैकेट ओपन करते, उसके बाद हम लोगों ने क्या किया, इसको लेते, लेकिन यहाँ पे कुछ सिलेक्ट हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा, ठीक है। अगर कुछ भी नहीं हो रहा तो क्या करेंगे, अगर हम लोग कीबोर्ड से बोलते हैं टाइप करने के लिए टू लगाएंगे, फिर ब्रैकेट कॉमा लगाएंगे, फिर उसके बाद फाइव लगाएंगे, ब्रैकेट बंद करेंगे, इंटर मारेंगे, कुछ भी काम नहीं किया वो। क्यों? क्योंकि इसके आगे हम लोग इक्वल नहीं लगाए थे। अगर जैसे हम लोग इसके आगे इक्वल लगाते हैं तो देखिएगा ये फॉर्मूला एक्टिव हो जाएगा ऑटोमेटिक और वो कैलकुलेशन भी दे देगा। आप देख सकते हैं मैंने जैसे इसके आगे क्या किया, इक्वल साइन लगाया, वो कैलकुलेट कर दिया और इसका आंसर भी दे दिया। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं मैंने क्या किया, यहाँ पे कीबोर्ड से टाइप किया, टू और फाइव को क्या किया, कीबोर्ड से टाइप किया। ये बिल्कुल आप नहीं करेंगे, अगर टाइप करेंगे तो इसका बहुत बड़ा डिमेरिट है, आप देख सकते हैं क्या होगा। मुझे पता था कि ये टू का पावर कितना है, फाइव नहीं है, टू का पावर मुझे थ्री निकालना था, गलती से मैंने उसे फाइव लिख दिया। आप देख सकते हैं मैंने इसका पावर चेंज किया लेकिन आंसर चेंज नहीं हुआ। यहाँ पे तो कम डेटा था, जहाँ पे आदमी काम करता है, जब data entry का या excel पे काम किया जाता है, हज़ारों हज़ार डेटा रहेगा। अगर कुछ गलती हो गया तो आप लोगों को क्या करना होगा, फिर पूरा चीज़ हटाना होगा, ठीक है, उसके बाद कैलकुलेशन भी हटाना होगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सेल एड्रेस यूज़ करेंगे। हम लोगों ने पहले भी बताया था कि सेल एड्रेस कैसे चेक करते हैं, बताए थे फर्स्ट लेक्चर में, और ये भी बोले थे कि आगे लेक्चर में बताया जाएगा कि सेल एड्रेस का यूज़ क्या है और इसका क्यों हम लोग इसको ज़्यादा यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये अपडेट नहीं होता है, जैसे मैंने इसका पावर ट्वेल्व किया, अपडेट हो रहा नहीं हो रहा। अब क्या करेंगे, फिर से हम फॉर्मूला लगाते हैं। फॉर्मूला क्या है पावर का, इक्वल लगा लेंगे आप कॉपी में, उसके बाद ही लिखेंगे equal power number divide power, ठीक है, इक्वल पावर नंबर कॉमा और उसके बाद पावर, फिर ब्रैकेट बंद करेंगे। इक्वल आगे लगा लेंगे कॉपी में, जहाँ भी आप पावर का फॉर्मूला लिख रहे होंगे, इक्वल लगाएंगे, उसके बाद पावर लिखेंगे। पावर लिखे, देखिए उस टाइम जब मैंने पावर लिखा था तो ये सब नीचे शो नहीं कर रहा था रिजल्ट, ठीक है। अभी क्या हुआ कि इसका रेफरेंस शो कर रहा है। अब क्या करेंगे, ब्रैकेट ओपन करने बोल रहा है, यहाँ पे नंबर के बाद पावर के बाद क्या है, ब्रैकेट ओपन, या तो शिफ्ट से अपने ब्रैकेट ओपन कर लीजिए, शिफ्ट प्रेस करके, या तो टैब प्रेस कर दीजिए, जो टैब का बटन होता है ना कीबोर्ड से, बस वैसे टैब लिख दीजिए, प्रेस कर दीजिए। टैब जैसे दाबेंगे तो वो फार्मूला एक्टिव हो गया। फार्मूला एक्टिव हुआ तो सबसे पहले क्या मांग रहा है, नंबर। देखिए यहाँ पे मैंने भी लिखा नंबर, दूसरा क्या मांग रहा है, पावर, यहाँ पे पावर भी लिखा है। तो पावर नंबर हमारा क्या है, टू है। टू किस सेल में है, अगर यहाँ से देखा जाएगा तो ये सेल, या तो आप यहाँ पे डायरेक्ट माउस से क्या कीजिए, सेलेक्ट कर दीजिए, ठीक है, माउस को लाके टू पे क्लिक कर दीजिए, तो वो क्या करेगा, ऑटोमेटिक यहाँ से सेल, उसका सेल का नाम उठा लेगा। जैसे इसका नाम क्या है, एम फाइव, एम यहाँ से लिया और फाइव नंबर यहाँ से, तो ये क्या किया, एम फाइव ले लिया। या तो अगर आपको याद है उसका सेल एड्रेस, जैसे इसका पावर, पावर कितना है, एन कितने पे होगा, एन फाइव पे, तो कीबोर्ड से फिर हम टाइप भी कर सकते हैं एन फाइव। जैसे एन फाइव टाइप किए तो वो एक्टिव हो गया। स्मॉल कैपिटल से कुछ नहीं होगा, स्मॉल भी लिख सकते हैं, कैपिटल से कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद अब इंटर कर देंगे, ये कैलकुलेट कर दिया। अब इसको चेंज करके देख सकते हैं हम लोग, जैसे इसका पावर फोर करते हैं, आप देख सकते हैं वहाँ चेंज हो रहा है, ठीक है। तो सेल का अगर एड्रेस यूज़ करेंगे तो इसका कितना बड़ा बेनिफिट है। अगर बाद में कभी पता लगा कि ये गड़बड़ था, जैसे आई यहाँ पे पता था मुझे ये पावर कितना है, इसका पावर थ्री है, लेकिन हम लोगों ने थर्टी लिख दिया गलती से, तो बस आपको पावर चेंज करना है और उसका आंसर ऑटोमेटिक वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो या तो आप सेल का नाम लिख सकते हैं या तो डायरेक्ट आके वहाँ पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोग पावर कैलकुलेट करते हैं। उसके बाद रूट निकालना है, तो रूट के लिए क्या है, रूट का फॉर्मूला है, रूट कितना के निकालना है, मान लीजिए सिक्सटीन है, ठीक है, इसका रूट निकालना है, तो रूट का फॉर्मूला सबसे पहले इक्वल लगाएंगे। इक्वल लगाने के क्या बोल रहा है, उसके बाद एस क्यू आर टी यहाँ पे लिखा है ना, देख सकते हैं आप एक्स क्यू आर टी, यहाँ पे हम लोग भी लिखेंगे एस क्यू आर टी, उसके बाद टैब, टैब करेंगे प्रेस, नंबर हमारा क्या है सिक्सटीन, ब्रैकेट बंद करेंगे, इंटर मारेंगे, कितना आ गया फोर। एक और देखते हैं, equal S Q R T, bracket open करेंगे या तो टैब का प्रेस करेंगे, टैब बटन। हमको अगर मैनुअली भी लिख सकते हैं आप, जैसे कि मान लीजिए सिक्स ट्वेंटी फाइव, ब्रैकेट बंद करेंगे, उसका इंटर कर देंगे, ट्वेंटी फाइव आ गया इसका, ठीक है। या तो आप सिलेक्ट कर लीजिए कहीं पे लिख के excel में, लिखने से क्या प्रॉफिट है ना कि आप अगर मान लीजिए यहाँ पे सिक्स ट्वेंटी फाइव हम करते हैं तो ये ऑटोमेटिक अपडेट हो गया, लेकिन ये तो अपडेट नहीं हो सकता ना क्योंकि ये किसी सेल में लिखा हुआ नहीं है, ठीक है। तो आप कहीं लिख के भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमको क्या निकालना है, हमें निकालना है क्या चीज़, क्वोशेंट निकालना है, ठीक है। तो क्वोशेंट निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे पहले हम उससे पहले रिमाइंडर आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पे क्वोशेंट में एक चीज़ आपको यहाँ पे करना होगा, दिखा देते हैं उसके बाद। थर्टीन थोड़ा सा मॉडिफाई कर लीजिएगा फार्मूला को, हम बता देते हैं, ठीक है। क्वोशेंट का क्या होता है, थर्टीन है, इसको डिवाइड करना है कितने से, टू से, तो इसका क्वोशेंट कितना आएगा हमारा, सिक्स आना चाहिए, वन रिमाइंडर ना आएगा, सिक्स आएगा। अगर थर्टीन को टू से डिवाइड करेंगे तो आंसर कितना आएगा हमारा, सिक्स आना चाहिए। इक्वल, इसका फॉर्मूला क्या है, आई एन टी, उसके बाद टैब, क्या मांग रहा है, नंबर ये है। उसके बाद हमको क्या करना पड़ता है, अपने से यहाँ पर डिवाइड आपसे मांगता नहीं है कि हमको क्या डिवाइड करना है, ठीक है। वो यहाँ पे देखिए पहला में क्या था कि शो कर रहा था पावर नंबर सब कुछ, लेकिन यहाँ पे सिर्फ उसका नंबर शो कर रहा है, लेकिन नंबर से तो नहीं होगा ना, एक नंबर से किसको डिवाइड करेंगे, डिवाइड करने के लिए दो डिजिट चाहिए ना।
तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एक डिवाइड का साइन अपने से हमको लगाना होगा। नम लॉक जहाँ पे रहता है वहाँ पे स्लैश का जो बटन होता है, स्लैश का जो साइन बना होता है नम लॉक के जस्ट बगल में, आप राइट साइड में देख सकते हैं, तो उसको प्रेस कर देंगे, वो डिवाइड का काम करता है। उसके बाद डिवाइड किससे करना है, टू से करना है, टू पे सेलेक्ट कर देंगे, ब्रैकेट बंद करेंगे, देन इंटर कर देंगे, सिक्स आंसर आ गया, ठीक है। तो इस फार्मूला में यहाँ पे एक चीज़ और एडिट कर लेंगे थोड़ा सा, यहाँ पे लिख लेंगे कि डिवाइड किससे करना है, उसको स्लैश करके मैं लिखे देता हूँ स्लैश, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ऐसे कर लीजिएगा, यहाँ पे शो नहीं करता, बस इतना याद रखना, बस नंबर शो करता है, हमको अपने से स्लैश लगा के और जिससे डिवाइड करना पड़ता है उसको डालना पड़ता है। उसके बाद रिमाइंडर, अब थर्टीन है, इसको डिवाइड करेंगे टू से, तो रिमाइंडर कितना आएगा, वन आएगा ना, इक्वल लगाएंगे। उसके बाद क्या है लिखा हुआ, रिमाइंडर का formula mod, M O D tab, उसके बाद नंबर, नंबर ये हमारा कॉमा लगाने वाला डिवाइजर ये हो गया, ब्रैकेट बंद करेंगे, इंटर मारेंगे, वन आंसर आ गया, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोगों ने आज कितना फॉर्मूला सीखा, चार फॉर्मूला सीखा, पावर का, रूट का, क्वोशेंट का और रिमाइंडर का। तो आप इस फार्मूला को लिख ले, लिखने से पहले कॉपी में मोड के आगे इक्वल, इंट के आगे इक्वल, एस क्यू आर के आगे इक्वल, पावर के आगे इक्वल लिखना बिल्कुल ना भूलेंगे, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सेकंड लेक्चर में जब अगला लेक्चर नेक्स्ट आने का फोर्थ नंबर लेक्चर का, तो उसमें हम लोगों ने अब सम करना और आगे कुछ और फार्मूला सीखेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर्स में। Bye, thank you.